आप जिस तरह से उसी तरह से अपने आपको एक्सेप्ट करना और इसके बाद अपने इनर डिवन को हराना इसे एक थीम के साथ आज की मूवी आती है I am cyborg but that's okay यह इस मूवी का नाम है यह एक Korean fantasy romantic मूवी है तो चलिए इसका explanation स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें एक मदर डॉक्टर के बास बैटी हुई है यह दिखता है यह एक mental hospital होता है और इस मदर को अपने बेटी को इसमें भरती करना ना होता है इसलिए interview चल रही होती है मदर की लड़की का नाम चाह है और है हमारा main character है चाह की जो family history है यह डॉक्टर पूछ रही होती है मदर फिर कहती है कि इसके grandma जो है यह भी mental hospital में थी इसके grandma के बारे में फिर डॉक्टर और भी पूछती है चाह की मदर फिर कहती है कि चाह के grandma रदू को लगता था कि हम सब चुह है वो अपने आपको भी चुहा समझती थी वो कहती है कि जब मैं चोटी थी तो एक दिन में स्कूल से घर आई तो वो radish खा रही थी यह जो radish है यह soap की तरह होता है वो और भी कुछ चुहों को खेला रही थी उससे लग रहा था कि है मेरे brother and sister से औक्टर फिर डाइगनॉस करती है और लिखती है इसके जो फ्रेनी की यह patient है यह जो सब चल रहा होता है इसके parallel में हमें दिखाया जाता है कि क्यों अब चा मेंटल हॉस्पिटल में जा रही है चा हमारा जो main character है यह हमें एक fracture में काम करती ही दिखती है इसमें वहाँ एक radio लाया होता है उसका antenna बहुत ही बड़ा होता है और ओपन करती है इसे बात उसे commentary सुनाई दिती है यह जो commentary है यह इसके आवाज में यानि कि इसके सर में ही यह सब आवाज ही चल रही है यह जो commentary चल रही होती है इसके order से अपने जो हाथ होता है इसको ही हो काटती है और इसमें कुछ WS जाल देती है अपने आपको जो charge कर रही है ऐसा उसे लगता है यह जो सब उसने किया है suicide attempts उसने किया है इसकी वज़े से अब उसे इस mental hospital में डाल दिया जाता है अब next time में mental hospital में चाह दिखती है और वो एक bed पर होती है bed पर पड़े पड़े उसके आग तो उपन होती है पर वो जैसे कोमा में है ऐसे वो पड़ी होती है एक और फिर इसका bed लेती है और hospital में यहाँ वहाँ उसे घुमा दिया हर patient की story उसे सुना दिया वो गेती है यह एक patient भागने के कोशिस उसने की थी पुलिस ने उसे बहुत धुणना सब उसे धुणते रहे दो-तीन दिन बाद यह जो बड़ा साग lock है इसके नीचे वो छुपा था और हो मर गया था इसी भायानक बहुत सारी stories उसे सुना थी है पर इसके बाद हमें पता चलता है यह भी वहाँ की एक patient है डॉक्टर वहा आती है और इसे दूर करती थी है डॉक्टर चाह को कहती है कि इसके बाद पर कुछ भी believe मत करना यह अपनी memory loss करती है यह दिखता है कि दिन पर चाह बेड़ पर ही पड़ी रहती है पर जब रात होती है तो वह उट जाती है जैसा सब कोछ नॉर्मल है इस वह hospital में चल रही होती है रात में और भी एक patient जगा हुआ होता है इसका नाम है son यह हमारा दूसरा man character है यह चाह को देखता है और उसका पीछा करने लग जाता है चाहर होती है जो भी non living चीज़े होती है यानि कि light, fridge इस तरह की चीज़ों से वो बात करती है इसी लगता है कि एक cyborg है यानि कि एक robot है इसी वज़े से किसी से भी बात कर सकती है पहले सिन में हमें दिखाए गया था कि आपने आपको यह charge कर रही थी इसे लग रहा था कि इसकी charging कतम हो गई है और यही करने की कोशिश कर रही थी इसी वज़े से इसने आपने आपको electrocute कर लिया था जा फिर हमें refrigerator से बात करते हुए दिखती है और उसे कुछ मांग दिये यह open भी हो जाता है उसे जो चाहिए होता है वो मिल जाता है सन इसका पीछा ही कर रहा होता है और उसकी bag में जो भी कुछ है यह वो देखता है सन एक शातिर चोर होता है तो इसकी bag से वो toothbrush निकालता है प्रेश कर लेता है और ये रग भी देता है चाफे हमें होस्पिटल में अपने बेड के पास जो light होता है उसे बात करती हूँ दिखती है यह उसे पुछती है कि तुम्हें कब पता था कि तुम light हो वो कहती कि मुझे बहुत पहले से ही पता था, जब मेरी नानी होस्पिटल में जा रही थी, तब से मुझे पता है, ये हमें इसकी जो मेमरी है, ये फिर दिखाई जाती है, इसकी नानी को होस्पिटल में ले जाया जा रहा है, और ये अपनी बाइसिकल से इसका पीछा करती है, ये अपनी नानी का पीछा नहीं कर पा रहे ही इसका जो एनीमी है वो अब एंबुलंस बन चुकी है ये इसको अमस बुलाती है इसका mission होता है कि सारे अमस को मिटा दे उसकी जो नानी है उसे फिर से बचा ले चाफिर हमें दीखती है कि वो फोन से हो रही है यह हमारे लाइफ से बहुत ही रिलेट कर पाती है For example, हम यह हमारे purpose के लिए struggle करते है जो भी चीज होती है जिससे हम बहुत ही प्यार करते है यह हम से चीन ली जाती है यह दूर चली जाती है और हम इसे control नहीं कर पाते है फिर भी हम hopeful होते है कि हम इसे फिर से पालेंगे इस तरह से सेमोलिजम का यूज़ करकर ये पूरी मुवी चलती है इस पागल लोगों की कहानी में एक बहुत ही रियल लाइफ स्टोरी निकल कराती है फिर से हम वीडियो में कंटिनू करते है जाके पास हमें एक मोटी औरत आई है ये दिखता है वो कहती है कि मैंने नोटीस किया है कि तुम अपने ब्लेड से कुछ भी खाना नहीं खाती चापने आपको तो साहिबोरी समझती है तो कुछ खाना नहीं खाती ये मोटी औरत फिर उसे कहती है कि अगर तुम खाना नहीं काऊगी तुम पर सब लोग रज़र रखेंगे तुम्हें खाना खाना ही बढ़ेगा तो तुम्हारा खाना में खा सकती हो यह मोटी है तो इसे बहुत सारा खाना लगता है यह deal फिर ही कर लेते है इसके बाद नेक सींजो है इसमें एक meeting चल रही होते है इसमें डॉक्टर और वेशन बैठे हुए होते हैं इन्हें जो भी सब प्रॉलम से ये डॉक्टर ने कहने को बोलती है इन सब को सन से प्रॉलम होता है जैसे मैंने आपको बताया कि सन सब को चोरी कर सकता है तो इन सब की चीजे इसने चोरी की होती है इस पर बहुत ही नाराज होते हैं एक कहता है कि मेरे पास स्टेबल टेनिस खेलने का टैलेंट था पर इसने मुझसे चोरी कर लिया है जो मोटी ओरत होती है वो कहती है कि मुझे बहुत भूग लगती थी पर अब उतनी भूग नहीं लगती इसने मेरी भूग चुरा लिया है इस तरह से यह सब इस वर ब्लेम करते हैं नेक सीन में सन अपने फ्रेंट से कहे रहा होता है कि मैंने खुझ भी नहीं चुराय था मैंने सिफ थाज़े चुराया है चाने अब सुना है कि सन खुझ भी चोरी कर सकता है चा के मन में होता है कि मेरे पास भी एक चीज है जो चोरी हो जाने चाहिए इसलिए सन का अप्पो पीछा कर रही है चा वंडर करती है कि थाज़े कैसे चोरी कर सकता है सन बहुत डिस्टब होता है क्योंकि उसकी मदर उसे छोड़कर चली गई है इसा उसे लग रहा होता है उसका फ्रेंड उसे कंसोर करता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है सन जब रूम से चला जाता है तो चा भी बहार आ जाती है चा जब अपनी बैक देखती है तब उसके पास हर ड़ी के लिए एक नई पैंटी होती है तो उसकी धस्टे की जो पैंटी होती है यह मिसिंग होती है अब उसे पता चल जाता है कि सन ने क्या चोरी किया था चा सन का पीछा कर रही होती है और सन को पता चल जाता है कि यह उसका पीछा कर रही है वो उसके पीछे आता है तो एक lock में हो छीप जाती है Sun उसे कहता है तुम psycho मेरा पीछा मत करो और भाहा से चला जाता है वो जाते वग चाहों से कहती है मैं psycho नहीं मैं cyborg हो फिर से हमें चाह की एक memory देखती है उसने Sun को अभी भी बताया है कि वो cyborg है इसे ही memory ट्रिगर होती है चाह की मदर के साथ ही उसकी memory है चाह की जो मदर है ये एक restaurant चलाती है इस scene में हमें दिखता है ये चाह अपने मदर के पास जाती है उससे कहती है कि वो अलग है वो एक cyborg है इसकी मदर सप्राइस्ट हो जाती है कि ऐसा उससे क्यों लग रहा है चाह इस पर पुरा believe करती है तो उसकी मदर से कहती है कि ठीक है तुम अगर cyborg हो तो हो पर किसी को भी ये बात पता नहीं चलना चाहिए हमारा restaurant है किसी को अगर पता चला कि तुम cyborg हो तो हमारा जो business है इस पर ज़रा फरक पढ़ सकता है तुम cyborg रहो पर किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए ये scene ये ही खतम हो जाता है हम जैसे है एस society की वज़े से ही किसी को बता नहीं पाते ये scene ये ही represent करता है अब next scene में हमारा दिखता है कि चाह लाइट से बात कर रही है उसे कह रहे होती है मेरी जो charging method ये work नहीं कर रहे है मैं जब charge हो जाओंगे तो मैं नानी का बदला ले सकूंगे उसे लगता है charging करने के लिए उसके जो seven scenes है ये उसे नहीं करने है ये जो seven scene है इसके बारे में फिर हमें बताया जाता है इसमें किसी के प्रती sympathy होना ये गलत है sad होना गलत है racelessness होना गलत है hesitation करना गलत है daydreaming करना गलत है guilty feel करना गलत है और जादा thankful होना भी गलत है इसमें से बहुत सारी चीज़े नहीं करती इसे लगता है कि he sympathetic है जो ambolence होती है इसके प्रती ये sympathetic है इसी वज़े से उसे लगता है कि अपना मिशन जो अपना गोल है ये complete नहीं कर पा रहे ही इसकी जो सिंपधी है ये सन अब चोरी कर सकता है नेकसिन में हमें सन दिखाये गया है और उसका एक फ्रेंड होता है ये जो इसका फ्रेंड है ये सब लोगों के प्रति बहुत ही respectful होता है कोई भी चीज गलत हो जाए तो इससे लगता है कि इसने ये की है ये hospital में भी होता है क्योंकि एक accident हो चुका होता है और इसके road side पर ये था इसे लगा था कि इसने ये accident ही किया है पर इसमें इसकी कुछ भी गलती नहीं थी जिसका accident हो आथा उसके relatives के पास ये जाता था उन्हें कहता था कि इसकी गलती है ये इनका पीछाई करता रहता था और इने छोड़ता नहीं था इस वज़े से इसे hospital में डाल दिया है अब hospital में भी कुछ भी गलत हो जाता है इसे लगता है कि इसने ये किया है ये son से बोल रहाता है कि मेरा जो ये nature है ये तुम चोरी कर लो son भी believe करता है कि ये चोरी कर सकता है इसलिए इसके face पर एक red color लगा देता है इसके बाद इसके कंदे पर हाथ रखकर इसने ये transfer कर लिया है इसे वो pretend करते है इस आदमी की जो condition थी वो बहुत सारी cure हो जाती है पर फिर भी इसकी जो problem थी इसे ये miss करता है इसके problem है इसके लिए बहुत important थी ये इससे अपचीन ली गई है तो ये रोने लग जाता है इसके बाद son के पास चाह आई हुई है ये हमें दिखता है चाह बोलती है कि मेरी जो sympathy है ये तुम ले लो चाह कहता है कि ऐसे में चोरी नहीं कर सकता ये तुम मुझे दे रही हो और मैं ले रहा हो ऐसा है transfer नहीं हो सकता उसकेता है कि तुमारे लिए बहुत important होना चाहिए और इसके लिए तुमें ग्रिव करना चाहिए तुमें गुस्ता आना चाहिए जब मैं तुम से लोंगा चाह कहती कि ये सब मैं करूंगी और बहुत ही sympathy हो चुका है यह sympathy के साथ रह नहीं सकता तो जिस आत्मी के sympathy थी उसे वापस कर देता है अब यह चा का पीछा कर रहा था तो इसको जो sympathy है यह वो चोरी नहीं करता तो उसके bag में एक valuable चीज होती है इसी वो चोरी कर लेता है इसके बाद चा बहुत ही रोती है इसे पता नहीं होता कि इसकी जो चीज थी यह किसने ली थी यह फिर सन के पास आई होती है यह बहुत रो रही होती है यह कहती है कि यह नानी के दाथ थे यह जब हॉस्पिटल से बाहर आएगी तो चबाने के लिए उसे लगेंगे यह चोरी हो गए है तो इसे बहुत ही बुरा लग रहा होता है ग्रूप मीटिंग में जब चा को पैदा चलता है तो इस पर वो जबग जाती है उसे बहुत मारती है इसके बाद हमें दीखता है कि सन और चा जो उनकी सेरिमनी होती है इसका मतलब है सन अब किसी कलर से इसका जो फेस है इसे रंग देगा और इसके बाद इसकी जो सिंपधी है यह चोरी कर लेगा यह सेरिमनी उनकी हो रही होती है जब यह खतम हो जाती है तब चा को लगता है उसका जो वे है इसके बीच में कोई भी नहीं आने वाला यह पूरी तरह से शायवर्ग बन चुकी है और चार्ज हो चुकी है यह फिर बाहर निकलती है हॉस्पिटल में आती है हॉस्पिटल में अपने हाथ से गंद मनाती है और सब को मारती है यह जो सब हो रहा होता है इसके dreams में ही होता है और ये dreams जब खतम हो जाता है तब ये exhaust हो जाती है और वो ही गिर जाती है इस scene के बाद sun की जो backstory है ये हम देखते है sun जो होता है ये अपने parents निकलेट हो जाता है ये उनके लिए invisible था तो sun को लगने लगता है ये invisible है इससे वो चीज़े चोरी कर सकता है चोरी करने के वज़े से वो जेल में भी जाता है पर जेल में में चोरी करता है इससे लगता है कि अब ये छोटा छोटा होता जाएगा और एक दिन invisible हो जाएगा वो ऐसा होकर मर सकता है इसे वज़े से वो अब होस्पिटल में आया है उसे लगता है कि अगर वो इलाज लेगा तो वो छोटा नहीं होगा, इन्वीजिबल नहीं होगा इसके जो बिमार ही है, इसके बारे में इससे सब कुछ पता है और इस सेल्फ अवेर है कि इसको अच्छा होना है इसलिए होस्पिटल में आया हुआ होता है होस्पिटल के डॉक्टर्स को पता चलता है कि चाह कुछ खा नहीं रही थी इसे वज़े से वो पढ़ कर गिर गई थी इसका ब्रेन रिसेट करने के लिए इसको फिर से होश में लाने के लिए इसे शौक थेरी भी देते है यह जो शौक में होती है तो उसे ग्रैंडमा दीखती है ग्रैंडमा उससे बात करनी कोशिश कर रही है पर इसे कुछ भी सुना नहीं देता इसको अपनी ग्रैंडमा को बचाना है इसके लिए वो फिर से जाग जाती है डॉक्टर से वो कहती है कि मैं मशिन्स में लगी हुई थी, मुझे मेरी ग्राइडवा मिलने के लिए आई थी, यह जो सब था, इमेजिन कर रही थी, तो इसलिए यह डॉक्टर इससे कंसर्ण हो जाती है, चाह फिर वहाँ से उठ जाती है, और फिर से इमेजिन करती है, कि सब उपोशन करेगा, हॉस्पिटल में इससे जो सब फ्रेंड्स होते है, इनको भी मना लेता है, कि वो भी अब उपोशन करेंगे, डॉक्टर फिर उसके पास आता है, उसे समझाता है, कि अगर वो और भी तीन दीन तक स्टार्व करती रही, तो वो मर जाएगी, यह सुनकर सब डर जाते हैं, वो सब खाना खाने लग जाते है, संन को चाके साथ जो भी सब हो रहा है, यह मनजूरी नहीं होता, तो ज्यादा डिस्टर ब हो जाता है, वो अनकंट्रोल लेबर हो जाता है, और चाके रोम में पोच जाता है, उसके बेड़ के नीचे को कुछ रख देता है, इसके बाद होस्पिटर का जो स्टाफ होता है इसे एक बन खोले में बन कर देते हैं ये जुरूम होती है ये चाकी रूम के पास ही होती है सन ने चाको जो चीज दी थी ये स्ट्रिंग वोकी टॉकी है इसे अब वो बात कर सकते है सन चाको कहता है कि मेरे पास एक बूट है जिससे तुँ ऊड़ कर कहीं भी जा सकते हो यह फिर उनकी एक imaginary दुनिया में Switzerland में पहुच चुके है यह imagine करते है इस imaginary दुनिया में चाक उसे समझा रहा होता है कि तुम्हें खाना खाना चाहिए पर यह अभी में मानने रही होती चाकी जो नानी है यह उसे वहाँ दिखती है एक दूसरे घौक करते सन ने चाक को उसके नानी के जो टीत थे वो वापस कर दिये है यह टीत को नानी को दिखा दिये वो खेथे है कि तुम जब वापस आओगी तब तुम्हें यह लगेंगे नानी उसे बोलती है कि मुझे आप यह नहीं लगेंगे तुम जब बुड़ी होगी तो तुम्हें यह लग सकते है नानी उसे दूर हो रही है ऐसा उसे लगता है इसका मतलब है नानी अब मर चुकी है और इसका realization उसे होता है नेक्स दिन चा की मदर यह news सुनाने के लिए वहा आती है चा की मदर उसे कहती है तुम्हारी नानी यह teeth पीछे छोड़कर चली गई थी वो hospital में फिर से रेडिस ना खाय तो इसलिए उसने यह किया था चा की मदर उसे बुच्छती है तुम साइबाग हो यह किसी को बताया तो नहीं न चा कुछ बोलती नहीं तो वो समझ जाती है इसने किसी को बताया है इसकी मदर उने लए जाती है वो केती है इसी चीज़े तुम्हें दुनिया को नहीं बतानी है चा बहुत ही दुख में होती है नानी की जो भी सब चीज़े होती है ये वो गाड़ देती है ये टीत पहले गाड़ती है विसे लगता है कि ये टीत उसे नहीं गाड़ने चाहिए ये फिर वो निकाल लेती है जाक को सहारा देने के लिए सन भी बहाता है और एक दूसरे को घिस करते है डॉक्टर्स ने ट्यूब से इसे कुछ खाना दिया है इसे चाह अब थोड़े दर तक जी रही है पर अगर ये कुछ खाना नहीं खाएगी तो ये पक्का मर जाएगी सन जो है अब इसके लिए केर करता है ये दोनों अब प्यार में है तो इसे लगता है कि इसे कुछ खाना चाहिए सन फिर एक आइडल लगाता है इसके पास अपनी मदर का एक फोटो होता है जो एक बड़े से पेंडल में होता है ये पेंडल फिर वो चाह को दिखाता है वो कहता है कि एक डिवाइस है अगर ये device में तुम्हारे body में fit कर दूँगा तो इससे तुम जो खा रही हो ये destroy हो जाएगा और इससे directly energy में convert हो जाएगा इससे तुम कुछ भी खा सब होगी ये फिर जोट mood उसका operation करता है ऐसा pretend करता है और चाको भी ये सच लग जाता है फिर उससे candy में लेकर आता है जब ये इसे खाना देता है जाको अब भी नहीं लग रहा होता ये work करेगा चाह उसे कहेत एक अगर में खा लूँ अगर ये work नहीं करेगा तो क्या होगा सन खेता है कि work करेगा मुझवर भरसा रखो चाहो से कहती अगर ये खराब हो गया और तुम अगर मेरे पास नहीं रहे तो मैं क्या करूँगी सन गेता है कि महमेशा तुमारे साथ ही रहूँगा इसे confidence देता है और फिर खाना खिलाता है अब एक खाना खाने लग जाती है चाह का जो purpose था या अब चला जा चुका है उसके नानी को उसे बचा रहा था इसके नानी अब इस दुनिया में नहीं है तो अब ये क्या करेगी इसकी नानी के जो ग्रेव उसने बनाए होती है यानि कि उसकी चीजे उसने गाड़ी होती है वहाँ आती है इसकी memories में वो याद करती है जिस दिन उसके nani को ले जाया गया था इस memory को अपने मन में याद करती है इसके लिए बहुत ही painful था जिस room में वो थी इस room में एक radio था नani और वो हमेशा इस radio से गाना सुनते थे इसी radio से चाह हमेशा बात करती है उसे एक प्रॉड का सुनाय देता है और ये इसके खुद के ही थोट होते है इसे सत्मा लगा था और इसके बाद से इस रेडियो से उसे आवाजे आ रही थी ऐसा उसे लग रहा था चाको लगता है कि अब उसे बेटर होना चाहिए इसलिए डॉक्टर को अपनी प्रॉब्लम बता देती है उसके मदर ने उसे कहा था कि तुम साइबाओ हो किसी को बताना नहीं है लोग तुमें गलत समझेंगे पर अब ये जो है ये इस दुन्या को बता देना चाहती है ये डॉक्टर को जब बताती है डॉक्टर को इसको प्रॉब्लम पता चल जाता है ये एक दुसरों को हग करते है डॉक्टर बता दिये कि परफेक्ली फाइन है कि तुम साइबाओ हो अब नेक सिन में हमें चाह और सन दोनों बेठे होए ये दिखता है चाह को उसकी जो नानी है ये कुछ मैसेज दे रही है ये उसके पता जलता है ये जब मैसेज वो लिखते है तब ये इंटरप्रेट करते है कि इन्हे नुक्लियर बॉम बनाना है इसके लिए इन्हे बहुत सारी एनरजी लगने वाली है तो इस काम में वो भी लग जाते है इनके जो imaginary world है इसमें बहुत जाते है और काम करने लग जाते है ये सब जो वो कर रहे है ये इनकी imagination में कर रहे है पर ये एक दुसरे के साथ है एक दुसरे का खयाल रखते हुए ये सब वो कर रहे है ये दोनों flawed characters है एक दुसरे से अप मिल चुके है और एक दुसरे का खयाल रख रहे है ये जो movie थी ये बहुत ही well constructed movie थी एक जुट में हमें एक सच बताया कया है जैसे हम movie के first में देखते है कि चाक उसकी mother कहती है तो में किसी को भी पता ना नहीं कि तुम साहिबा हो यानि कि society उसे accept नहीं करी कि society के fear में आप जो हो किसी को भी नहीं बता दे और अपनी life नहीं जीते है आपके life में आपको कुछ चीज़ें चाहिए होती है चो आपसे छीन ली जाती है इस case में चाक के लिए उसके grand mother ये थी उसे फिर से पाने के लिए वो कुछ भी करने के लिए ready थी उसे एक self-realization था उसकी नानी को अगर उसे बचाना है तो उसके जो sins है यानि कि sympathy, sad होना, restlessness ये जो seven sins होते है इससे उसे उपर उठना है इसके लिए वो मेनत भी करती है यानि कि आदमी के मन में जो सब बुरी आदत है होती है जो demons होते है इनको हमें पार करना पड़ता है हमारे goal को achieve करने के लिए इसके बाद है अपना purpose lose करती है अपना जो love partner है इसे पाती है फिर से दोनों मिलकर उनका purpose जून लेते है और से बाद एक दूसरे को help करकर जीते है इस एक beautiful ending ये साथ ये movie खतम हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like और comment ज़रूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस channel के subscribe कर दीजे और bell notification icon दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया